बिहार की मुख्यमंत्री राबडी देवी आज जहानाबाद पहुंची उनके साथ लालू प्रसाद यादव और आधा दर्जन मंत्रियों का काफिला भी था राबडी देवी ने यहाँ छे जन सभाओं को संबोधित किया और कहा कि जिले के भूमिहीन गरीबों को सरकार जमीन देगी ताकि हिंसा खत्म हो सके राबडी देवी और लालू यादों ने गरीबों और दलितों को भरोसा दिलाया कि सरकार उनकी जानमाल की हिफाज़द करेगी और हिंसा के लिए जिम्मेदार उगरवादी ताकतों का सफाया किया जाएगा लालुयादों ने दावा किया कि यहां के लोग उग्रवाद नहीं चाहते और ये बात सावित करने के लिए आज वो खुद रिपोर्टर भी बन गए पिछले 45 दिनों में जहानाबाद जिले में नरसंगहार की चार घटनाओं में करीब 45 लोगों की जाने जा चुकी है नरसंगहार की दो बड़ी घटनाओं के बाद ही पिछली 12 फरवरी को केंद्र ने राबड़ी सरकार बरखास्त कर दी थी बाद में राबड़ी सरकार की बहाली में मददगार बनी कॉंग्रेस ने राज्य में दलितों की सुरक्षा पर खास ध्यान देने पर जोड दिया था राबड़ी देवी का आज का जहानाबाद दौरा इसी संदर्व में देखा जा रहा है सुजीत कुमार जहानाबाद आज तक